Hello friends, welcome to Gamdar Edu. जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आज आपके सामने मैं एक और नई वीडियो लेकर आया हूं। यह वीडियो होने वाली है प्रतिशत के ऊपर, यानी कि हम प्रतिशत कैसे निकालेंगे, है ना। तो आज ये सीखने वाले हैं। घबराइएगा नहीं, मैं जो आपको सिखाऊंगा बिल्कुल इजी तरीके से सिखाऊंगा और इस तरीके से सिखाऊंगा कि आपके दिलों और दिमाग में छप जाएगा आज प्रतिशत, ठीक है। बस आप मेरे साथ बने रहना और वीडियो को छोड़ के मत जाना, वीडियो को स्किप करके मत देखना। मैं आपको गारंटी से कहता हूँ कि अगर आप वीडियो को स्किप करके नहीं देखेंगे और जो मैं आपको प्रतिशत अभी निकालना सिखाऊंगा आपके दिलों और दिमाग में छपने वाला है, ऐसा मैं गारंटी से कहता हूँ। बस आपको वीडियो स्किप करके नहीं देखना है, ठीक है, और आपको मेरे साथ बने रहना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं प्रतिशत। प्रतिशत का अर्थ क्या होता है। देखिए, प्रति-, प्रतिशत का अर्थ होता है प्रति प्लस शत से मिलकर यह संधि विच्छेद करके यह प्रतिशत बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए, इस प्रति का मतलब होता है प्रत्येक। क्या होता है इसका मतलब? प्रत्येक। इसका मतलब होता है प्रत्येक, ठीक। और इसका मतलब होता है शत। शत का मतलब क्या होता है? सौ, यानी कि हर सौ में से क्या होता है? हर सौ में से। और प्रतिशत का जो चिन्ह होता है, क्या चिन्ह है? तो चिन्ह होता है कुछ इस प्रकार से, ठीक है, देख सकते हैं आप। जब भी आपको किसी भी क्वेश्चन में अगर ऐसा साइन दिखे या चिन्ह दिखे तो समझ लीजिएगा वह क्वेश्चन क्या आपका है, प्रतिशत से ही डिपेंड है, यानी प्रतिशत कहीं ना कहीं उसमें प्रतिशत का यूज हो रहा है, ठीक है। तो चलिए मैं ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करता हूं और चलते हैं क्वेश्चन की ओर। बस आप बने रहना वीडियो में, ठीक है। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसमें लिखा हुआ है कि 50 का 10% यानी कि 10% कितना होगा, है ना। बस आपको मैं अभी बेसिक से लेकर और फिर अभी लेकर चलूंगा, देखना स्टेप बाय स्टेप। देखो, अगर ये वीडियो वीडियो के जितने भी क्वेश्चन हैं अगर आप वो कर लेते हैं तो आपके प्रतिशत का जो बेसिक जड़ है वो बिल्कुल ख़त्म होने वाला है। और इस तरीके से क्वेश्चन करने के बाद ही आप एडवांस के क्वेश्चन करिएगा, आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी और आप बिल्कुल ईजिली कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि पचास का 50 का 10% कितना होगा। तो चलिए इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए सिंपल क्या करना है आपको, आपको ऐसे करके लिख देना है, ये वाला जो 50 है, ये वाला 50, उसको आपको लिख देना है। और इस का का अर्थ क्या होता है, इस का का अर्थ होता है गुना, यानी कि इंटू करते हैं इसको, मल्टीप्लाई भी कहते हैं, ठीक है। और इस 10 को ऐसे लिख देना है, क्या करना है, लिख देना है। और इस प्रतिशत के साइन के लिए यानी कि चिन्ह के लिए क्या लगा देना है आपको, नीचे बटे में आपको लगा देना सौ, ठीक है। देख पा रहे हैं ऐसा आपने लगा दिया, इतना आपको कर लेना है, ठीक, कुछ नहीं करना। देखो पहले आपको करना है पचास को ऐसे पचास लिख लिया आपने, इसका का मतलब होता है गुना या मल्टीप्लाई, ठीक है, आप इसको गुना भी कहते हैं, ठीक है, और मल्टीप्लाई भी कहते हैं और इंटू भी कहते हैं। तो आपने उसके साथ दो दस को लिख लिया, का के बगल में जो भी डिजिट होगा आप उसको लिख लेंगे, और इस चिन्ह के लिए आप क्या करेंगे, बटे में सौ लिख लेंगे, ठीक है, क्योंकि इसका अर्थ ही यही होता है, ठीक है, सौ होता है। तो लिख लिया आपने। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो काट देंगे और इस एक जीरो से यह वाले एक जीरो काट देंगे। तो आप देख सकते हैं अगर इसकी और इससे अगर आप गुना करेंगे तो निकल के आया कितना, फाइव, यानी कि पाँच निकल के आया। यही आपका क्या है, आंसर होगा, है ना। देख सकते हैं कितना ही आसान था। तो मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा, आपको बोर्ड में बिल्कुल जो नंबर्स है, जो डिजिट है, संख्या बिल्कुल विजिबल हो रहा है कि नहीं हो रहा, प्लीज़ कमेंट करके आप बताइए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और देखते हैं, उसके बाद आपको और अच्छे से समझ में आने लगेगा। देखिए आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 250 का 30% कितना होगा। तो चलिए इसको एक बार और देख लेते हैं कि आपके डेली लाइफ में यूज़ भी होता है। देखिए दो सौ पचास, दो सौ पचास को आप लिख लेंगे इस तरीके से, लिख लिया आपने। इस का का मतलब क्या होता है, गुना होता है, गुना कर दिया आपने इसको, और इस 30 को आपने ऐसा लिख दिया, ठीक है, 30 को यानी कि 30% को आप ऐसा भी लिख सकते हैं। ऐसा लिखने के बाद बटे में आप इसको जैसे ही हटाएंगे वैसे ही बटे में क्या लगा देंगे आप, 100 लगा देंगे, ठीक है। आपने लगा दिया 100, ठीक, यहाँ तक आपने काम कर दिया। अब उसके बाद इस जीरो से यह जीरो काट देना है और इस जीरो से इस जीरो को काट देना है। और जब 25 को अगर इससे मल्टीप्लाई करेंगे 3 से, तो 25 तिया कितना होता है, 75 होता है। आप गुना करके देख लीजिएगा, 25 तिया 75, यानी कि जो आपका आंसर निकल के आया वो कितना निकल के आया, वो 75 निकल के आया। तो चलिए अब हम देखते हैं कुछ बड़ा डिजिट लेके, यानी कि बड़े संख्याओं का प्रतिशत कैसे निकालते हैं। देखिए अब आपके सामने क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि इसमें कह रहा है कि 5000 का 5% कितना होगा, यानी कि 5000 का यानी कि 5% यानी कि percentage कितना होगा, है ना, हमें निकालना ये वाला। तो देखिए अब ये जो संख्या ये हमारे पास 5000 है, तो इस तरह के प्रतिशत हम कैसे निकालेंगे, तो करना कुछ नहीं है आपको, बस सिंपल तरीका है। बस आपको इस 5000 को आपको ऐसे 5000 लिख लेना है, आपने 5000 लिख लिया, ठीक है। उसके बाद इस का का मतलब क्या होता है, गुना होता है, गुना कर दिया आपने इसको, और इस 5 को इसके बगल में लिख दिया, ठीक है। और इस प्रतिशत के चिन्ह के लिए आप बटे में क्या करेंगे, आप 100 लगा देंगे बटे में। तो जैसे आपने बटे में 100 लगाया, अब इसको क्या करना, आप दो जीरो से दो जीरो काट देंगे, ठीक है। और इस 5 को अगर 5 से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि 50 को, चाहे पहले आप 5 से ही कर लीजिए, देखिए 5 से करेंगे तो पाँचम पाँच पच्चीस होता है, तो यहाँ लिख लिया आपने 25, और ये वाला जो जीरो बच गया था उस जीरो को आप लगा देंगे यहाँ पे, ठीक है। कितना सिंपल था। और उसके बाद यही आपका क्या हो गया, ये आंसर हो गया। यानी कि पाँच हज़ार का पाँच परसेंट कितना होगा आपका, दो सौ पचास रुपये होगा। अगर कोई बोल दे आपको कि पाँच हज़ार में से मेरे को पाँच परसेंट दे दो भाई, यानी कि पाँच हज़ार का मुझे पाँच परसेंट चाहिए, कि आप कोई किसी प्रकार से ब्याज भी निकालते हैं पाँच हज़ार का पाँच परसेंट, तो आप दो सौ पचास रुपये होगा। कितना होगा, दो सौ पचास रुपये। देख सकते हैं कितना इजी था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इससे हटकर है, जो कि यह आपको सीख लेना बहुत ज़रूरी है। देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर चार है। चार क्वेश्चन नंबर में क्या कह रहा है कि दस प्रतिशत को भिन्न में बदलना है, यानी कि दस प्रतिशत को अगर भिन्न में बदलते हैं तो किस प्रकार से बदलेंगे। इसका सिंपल सा तरीका है कि जब भी कोई भी प्रतिशत को अगर भिन्न में बदले तो सीधा कुछ नहीं करना, बस उसको सौ से क्या करना है, भाग दे देना है। तो देखिए इसको हम कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे दस प्रतिशत आप यहाँ पे लिख लेंगे, क्या करेंगे, लिख लेंगे। दस प्रतिशत आपने लिख लिया और जैसे यहाँ पे सौ लगाएंगे, ठीक है, तो अगला स्टेप पे क्या होगा आपका, ये चीज़ यानी कि ये, ये हट जाएगा, क्या होगा यहाँ पे दस हो जाएगा, दस बटे में सौ हो जाएगा, ठीक है। ये आपका भिन्न में बदल गया और ये वाला चिन्ह हट गया, ठीक है। तो देखिए जीरो से जीरो काट देंगे तो आपका जो आंसर निकल के आया है भिन्न वाला वो क्या है, एक बटा दस। ये आपका भिन्न में बदल गया। किस में बदल गया, भिन्न में बदल गया। ये आपका आंसर हो गया, है ना। कितना आसान था। चलिए एक और छोटा सा उदाहरण देख लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे पच्चीस प्रतिशत है, पच्चीस प्रतिशत को अगर हम भिन्न में बदलना चाहते हैं तो कैसे बदलेंगे, तो सेम वही तरीका, यहाँ पे पच्चीस लिख देंगे, ठीक है, पच्चीस प्रतिशत। अगर इसको हम भिन्न में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो कैसे होगा, तो यहाँ लिख देंगे पच्चीस और पच्चीस बटे में क्या कर देंगे सौ, ठीक है। इस पर ये जो प्रतिशत वाला चिन्ह है, ये वाला प्रतिशत जैसे हटाएंगे और बटे में सौ लगा देंगे, यानी कि डिवाइड सौ से भाग कर देंगे, तो हमारे किससे हो गया, ये भिन्न में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब देखिए पच्चीस से कम पच्चीस और पच्चीस चौका सौ होता है, ठीक है। तो देख सकते हैं हमारा जो आंसर आया एक बटा चार, ये हमारा भिन्न वाला आंसर आ गया, यानी कि ये भिन्न में कन्वर्ट हो गया। किसमें हो गया, भिन्न में कन्वर्ट हो गया। देख सकते हैं कितना इजी था। लास्ट देखते हैं कि भिन्न को प्रतिशत में कैसे कन्वर्ट करें, अब वो सीख लेते हैं, ठीक है। लास्ट, लास्ट क्वेश्चन है, इसको देखना बिल्कुल ना भूलिएगा, ठीक है, बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो चलिए देखते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि भिन्न को प्रतिशत में बदले, क्या करें, भिन्न को प्रतिशत में बदले। चलिए फ्रेंड्स ये वाला क्वेश्चन जो है मैं कर देता हूँ, और जो आपका ये वाला जो क्वेश्चन है ये आप करके बताइए कमेंट बॉक्स में कि इसका आंसर क्या होने वाला है। जल्दी से कमेंट करके बताइए ताकि मुझे भी अच्छा लगेगा कि आपको भी आ रहा है। तो चलिए करते हैं इसको। देखो जब भी इसको भिन्न में बदलना हो तो आप क्या करेंगे, देखिए दो बटा पाँच को भिन्न में बदलने के लिए क्या करेंगे, आपको यहाँ पे सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। कुछ लोग बस यहीं तक करके छोड़ देते हैं, जो कि गलत है बिल्कुल, ठीक है। इस पे इसके सामने प्रतिशत का चिन्ह लगाना बिल्कुल ना भूलना, वरना अभी देखिए अभी बताता हूँ, अगर मान लीजिए आप ये चिन्ह नहीं लगाते तो आपका आंसर क्या आएगा। देखिए यहाँ पे पाँच से कट जाएगा, पाँच दूनी दस यानी कि बीस आ गया यहाँ पे, और जब इसको दो से दो को अगर गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, दो की दो से गुना करेंगे तो चार आ जाएगा, तो यहाँ पे चार और ये वाला जीरो यहाँ लग गया तो कितना हो गया आपका चालीस। और जो प्रतिशत निकालते हैं, यानी कि भिन्न को प्रतिशत में बदलते हैं और जो ये साइन नहीं लगाते हैं, तो बताइए वो साइन जब नहीं लगाएंगे तो कट के क्या आ जाएगा, ओनली चालीस आता। अब मेरा साइन यहाँ पे पड़ा हुआ था, मैं यहाँ पे साइन लगा दूंगा तो देख सकते हैं मेरा चालीस प्रतिशत हो गया, यानी कि भिन्न को चालीस प्रतिशत में हमने बदल दिया, यानी कि प्रतिशत में बदल दिया। तो चलिए ये वाला आप करके बताइए, बताइए फ्रेंड्स, आप खुद ही कितने भी वीडियो देख लीजिए, आपको देखना ये वाला साइन कोई भी नहीं लगाता, लेकिन लास्ट में जब आंसर लगाए, आंसर आएगा तो आंसर के सामने ये वाला चिन्ह लगा देते हैं, जो कि यहीं पे उनको लगाना अनिवार्य होता है। तो ये वाला आप करके कमेंट करके, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, और वीडियो कैसी लगी वो भी बता दीजिए। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पे नए व्यूअर्स हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।